So hello guys, this is Manoranjan and welcome to Bulls Pro. तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं ऑलरेडी निफ्टी 50 के चार्ट में हूं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कल के लिए जो मार्केट रहेगा तो उसमें क्या व्यू पॉइंट सही रहेगा, उसको हम लोग थोड़ा एनालिसिस करके देखते हैं यहाँ पर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि लास्ट डे का जो हम लोग एनालिसिस किए थे तो वो आज आपको पूरा दिखा कि उसके हिसाब से मार्केट रिस्पॉन्स किया है एकदम। और हम लोग ये भी यहाँ पर मेंशन किए थे कि बेरिश व्यू पॉइंट तो सही है लेकिन स्ट्रॉन्ग बेरिश नहीं है। कि जैसे आप लास्ट कुछ दिन से आपको दिख रहा था कि अगर बेरिश मार्केट हो रहा है तो बहुत ज़्यादा मार्केट फॉल कर रहा था। और इसका रीज़न क्या है कि आज की उतना फॉल आपको नहीं दिखा, क्योंकि मार्केट का अगर आप आई भी चेक करेंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि मार्केट थोड़ा स्टेबल हो रहा है। तो मार्केट में जैसे वोलेटिलिटी मार्केट में आपको दिखा तो वो अभी कम हो रहा है, तो उसके हिसाब से ही आपका जो मूवमेंट है तो बेरिश मूवमेंट भी आपको उतना अच्छा नहीं दिखा है, राइट। उतना अच्छा इन the sense कि बड़ा बेरिश मूवमेंट आपको नहीं दिखा है, राइट। तो अगर आप यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम देखते हैं तो चार्ट के हिसाब से आपको दिखा के हम लोग जानते हैं कि यहाँ से एक ब्रेकआउट हुआ था और मार्केट अप्रोच किया अप टू 350 तक, राइट। उसके बाद मार्केट फिर से आज आया कितना दूर, 17,100 के आसपास मार्केट का क्लोजिंग है, राइट। तो अभी का सिचुएशन जो है मार्केट ऊपर नहीं जा सकता है। ऊपर क्यों नहीं जा सकता है? एज पर OI अगर आप देखते हैं तो आपको दिखेगा कि OI पे जो बिल्डअप है वो 17,300 पे आपको दिख जाएगा कि कितना ज़्यादा बिल्डअप आपको दिख रहा है। 17,300 पे 43 और 19, मतलब 20 लाख का एक डिफरेंस है। उसके बाद इस पोजीशन पे 2200 पे भी आपको दिखेगा 17 एंड 27 17। तो इसके हिसाब से बेरिश व्यू पॉइंट अभी सही है। और अगर आप यहाँ पर 15 मिनट्स पर अगर आप देखते हैं तो इसमें भी आपको दिख जाएगा कि ये जो ऊपर का हाई था तो वहाँ से ही मार्केट फिर से नीचे कंसोलिडेट कर रहा है और मार्केट में आपको दिख रहा है एक बेरिश मोमेंटम। लेकिन पहला बात यही है कि नीचे 17,000 पे मार्केट का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर इसको किसी भी हालत में अगर ब्रेक कर जाता है इस लेवल को तो नीचे 16,800 तक मार्केट आ सकता है। और अभी अगर आप इंडिकेटर की बात कर रहे हैं तो इंडिकेटर के हिसाब से भी आपको दिख रहा है कि स्टॉकेस्टिक RSI दोनों ही आपको दिखा रहा है कि मार्केट अभी बेरिश रहेगा, राइट। अगर आप यहाँ पर बॉलिंजर बैंड भी लगा देते हैं तो यहाँ पर बॉलिंजर बैंड भी चैलेंज हुआ है ऑलरेडी। तो यहाँ पर आप सुपर ट्रेंड एक बार देख लेते हैं। सुपर ट्रेंड भी आपको दिखा रहा है कि मार्केट बेरिश रहेगा, राइट। और 5 EMA क्या है, 5 EMA के नीचे क्लोजिंग है। तो सारे जो फैक्ट है, क्योंकि यहाँ पर आपको मतलब आप देख पा रहे हैं कि 50 EMA का जो नीचे का सपोर्ट था तो 50 EMA का भी ब्रेक नीचे हो गया है। 50 EMA से नीचे मार्केट क्लोजिंग यहाँ पर दिख रहा है मार्केट का। तो इसके हिसाब से आपको बेरिश व्यू पॉइंट अभी लेना है। और बेरिश व्यू पॉइंट के लिए क्या क्या टारगेट या आपका रहेगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं ऑलरेडी चीज़ें नोट किया हुआ हूँ यहाँ पर कि अगर आप टारगेट की बात कर रहे हैं तो टारगेट में क्या रहेगा आपका, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपको पहले मानना पड़ेगा 17,100। अगर उसको ब्रेक कर जाता है तो मार्केट 800 तक जा सकता है। उसके हिसाब से आप मतलब आप कितना प्रॉफिट बुक कर सकते हो उसके हिसाब से आप अपना टारगेट बनाओ उसमें। और अगर ऊपर की तरफ आप देख रहे हैं तो अभी के लिए 17,300 से ऊपर मार्केट नहीं जा सकता है। तो इसके हिसाब से आपको जो भी व्यू पॉइंट आपको लेना है, लेना क्या है आपको बेरिश व्यू पॉइंट ही आपके लिए सही रहेगा। तो उसके हिसाब से आपको पहले दो चीज़ें ध्यान पे देना है कि 17,000 का मार्क ब्रेक हो पहले, उसके बाद आप एंट्री लो तो आप एटलीस्ट 200 पॉइंट अप्रोच कर सकते हैं। तो अगर आप bank Nifty में आप देखते हैं तो bank Nifty में भी आपको दिखा कि एक्सपायरी डे पे मार्केट एक रेंज बाउंड हो गया था और मार्केट का जो क्लोजिंग था ऑलमोस्ट 36,385 के आसपास मार्केट क्लोजिंग दिया था और ये एक लेवल बन गया था कि जहां, और ऊपर का अगर देखते हैं तो ऊपर का लेवल बन गया था 600 तक। तो दोनों में यही 300-400 पॉइंट 300 पॉइंट पे मार्केट घूम रहा था। तो जैसे ही आपको दिखा कि मतलब ये जो एक साइडवेज मोमेंट दिख रहा था, तो साइडवेज मोमेंट का आपका एक ही सही बात है कि साइडवेज मोमेंट में आपका जब भी उस लेवल को क्रॉस करता है तो आइदर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आपको देखने को मिलता है, जो एक अच्छा मोमेंटम ट्रेड बनता है एक्चुअली। और अगर नीचे अगर आप अभी देखते हैं कि 15 मिनट टाइम फ्रेम पे तो आपको दिख जाएगा कि 35,900 798 यहाँ पर जो है तो वहाँ तक मार्केट अभी आ सकता है। अगर इसको ब्रेक करता है तो फर्स्ट यहाँ पर आ जाएगा 35,500, जो अभी के लिए आपको अगर देखते हैं तो 35,500 के आसपास मार्केट अभी नहीं जा सकता है, क्योंकि दोनों तरफ आपको दिखेगा कि 36,000 पे और Resistance ज़्यादा है 36,500 पे और नीचे 36,000। तो इसके हिसाब से आपको देखना पड़ेगा कि अगर ये जो लेवल ब्रेक कर रहा है तो आप बेरिश व्यू पॉइंट लो, अगर नहीं ब्रेक करता है तो हो सकता है कि मार्केट फिर से एक 400 की तरफ अप्रोच करे, उसके बाद सीधा फिर से 600 को टच करने की कोशिश करे, राइट। और उसके हिसाब से आपको व्यू पॉइंट बनाना है। तो यहाँ पर जो फैक्ट आपको अभी दिमाग में रखना है वो है बेरिश व्यू पॉइंट ठीक है, लेकिन strong support 36,000, resistance 36,500। Bullish अगर आपको दिखता है मार्केट तो मार्केट में आपका टारगेट बहुत छोटा रहेगा 36,400, उसके बाद 600। बेरिश व्यू पॉइंट के लिए अगर आप देखते हैं तो 35,800 और नीचे का 35,500। और इन दोनों में आपको देखना पड़ेगा कि आइदर अगर Resistance सपोर्ट अगर ब्रेक कर जाता है तो नीचे का आपको बेरिश व्यू पॉइंट लेना है। अगर सपोर्ट ब्रेक नहीं करता है फिर भी आपको देखना है कि जो भी लेवल्स हम यहाँ पर देख रहे हैं उस लेवल को अगर क्रॉस करता है मार्केट तो आप एक अच्छा बुलिश व्यू पॉइंट आप ले सकते हैं। अदरवाइज अभी बुलिश व्यू पॉइंट के सही टाइम नहीं है। तो इसके हिसाब से आप अपना ट्रेड लीजिए। और thank you guys, thank you for watching the video, see you in the next video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो Like, Share एंड Subscribe आप कर सकते हैं। Thank you so much.